नवाश्कार दोस्तों इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे हम बात करने वाले हैं उसका नाम है IDFC First Bank Limited यह स्टॉक 83.90 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और आज मार्केट में इसने 1.32% का अप्मूव दिया है मार्केट कैप हो गए है इसके 59,330 करोड की प्रोमोटर होल्डिंग है इसकी 37.40 बुक वैल्यू 39.1 है डिविडेंट यह स्टॉक देता नहीं है और इसकी फेस वैल्यू है 10 जैसे के हमें नाम से पता चुल रहा है यह एक बैंक है और इसकी फंडमेंटल वीडियो मैं ट्रेड कर रहा है बिल्कुल इसके पॉइंट पे है और 200 एमेंज से उंपर ट्रेड कर रहा है सो देखे यहां पे ना एक छोटा सा वो देखा गया है कि यह कोये को तो यह touch करता है फिर move देता है फिर touch करता है फिर move देता है फिर touch करता है और अभी यह हो सकता है कि क्यूंकि volume यह काफी अच्छा है तो हो सकता है कि यह price और 50 DMI का golden cross हो जो की एक बहुत अच्छी बात रहेगी PE ratio की बात करें तो PE ratio median से नीचे ही है तो ये काफी अच्छी बात है अभी sales and margin के बात करें तो gross profit margin काफी अच्छी तरीकी से intact है and sales quarter and quarter increase हो रही है अभी चलते हम chart पे तो देखें Friday को हमने जो volume देखा था वो था 36 million का and आज जो volume है वो है 66 million का तो आप खुद देख लीजे कि volume में काफी अच्छी तरीके से jump आया है and अभी चो ये stock है वो अपने resistance पे बिल्कुल trade कर रहा है तो देखें पहले हमने जो बात करी थी कि जब तक stock ना ये 83 and 84 को cross नहीं करता तब तक हम fresh entry नहीं बना सकते ठीक है तो मुझे था कि एक बार एक resistance को cross कर लिए उसके बाद हम बना सकते हैं क्योंकि इस resistance के बाद ये resistance अगर cross हो सकता है कल यहां पर थोड़ा से ये करें पर मुझे लगता है कि उपर चला जाएगा क्यों क्योंकि यहां पर volume आया है काफी अच्छा खासा थरस्टे से फ्राइडे को फ्राइडे से उसके बाद भी जंप आया है काफी अच्छा खासा तो देखिए यहां पर entry की बात करें तो entry long term short term मुझे लगता है दोनों के लिए मैं होती तो मैं यहां पर बना लेती उससे पहले एक वार हम confirmations पहले एक बार चलेंगे BSE पर इसका price band है 10% का and एक news आई है जो कि मैंने यहां पर open कर रखी है तो basically इस पर यही बुलाए कि bank ना कुछ eligible employees को कुछ shares दे रहा है and face value जिसके 10 है क्योंकि अभी face value जिसके 10 है eligible employees को दे रहा है and जो shares के numbers है वो है 13,61,185 equity shares of face value 10 तो यह अपने eligible employees को दे रहा है and उसके बाद यह value है इतने shares है and उसके बाद हो जाएगी यह sorry इतने हो जाएंगे and पहले यह वाली value थी ठीक है तो यह है इसमें mention किया हुआ and ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं कि जिसके इसके price पे आपे down movement में किसी भी तरीके का फर्क पड़े so basically यहां पे देखा जाए तो मुझे लगता है क कि अभी यह stock थोड़ा सा जाने को त्यार है क्योंकि अगर आप देखेंगे तो bank sector सारा यह तो चलो पहले ही भाग गया था इसने काफी अच्छे आप देख सकते हैं कि काफी अच्छे move दिये हैं इसने 19th April के बाद काफी अच्छे move दिये हैं last year यह पुरा भागता ही रहा है दो तिम महीन है तो उसके बाद यह stock थोड़ा सा consolidation zone में था and अभी सारे banks की rally रनी हुई थी तो उस time पर यह stock भागा नहीं है तो मुझे लगता है अब यह stock भागने के लिए यहां पे ready हो चुका है तो ज़रूरी रही है कि भागने के लिए ready हो चुका है हो सकता है कि थोड़ भी मुझे लगता है कि 6% का जैसे ही यह cross कर जाएगा ना तो उसके बाद तो यह confirmation हो जाएगी कि हाँ जी यह stock भागने के लिए तयार है तो हम 99 के move तो definitely हम मुझे लगता है 9900 के move हम कर सकते हैं यहां पे target तो दीखे पहले तो यह वाला target रखेंगे हैं हम and the price band जो है इसका व बहुत अच्छी बात हो जाएगी so entry short term long term के लिए दोनों के लिए मैं यहां पर जुरूर बनाते क्योंगे confirmation भी मिल चुकी है so बस यह मेरी analysis है को 22 hold के recommendation है आप अपने analysis कीजिए जाने समझे पढ़िए और फिर invest करें तैंक यू